नमस्कार, मैं आर्किटेक्ट dewesh nainwal. आज हम बात करने जा रहे हैं कि सीलन या Dampness क्या होता है, क्योंकि मैं देखता हूँ कि यहाँ पे शहरी क्षेत्र में अगर बात करें तो मैक्सिमम 90 90 परसेंट या 95 परसेंट घरों में सबसे जो मेजर प्रॉब्लम रहती है वो सीलन की प्रॉब्लम रहती है। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि सीलन क्यों आती है, उसके क्या रीज़न है और क्या प्रिकॉशंस रखने चाहिए इसके बचाव के लिए। तो इस पर हम बात करेंगे। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप पूरा देखें, तभी आपको प्रॉपर इस, इसके बारे में जानकारी मिल पाएगी। तो हम स्टार्ट करते हैं कि सीलन या Dampness क्या होता है। सबसे पहले कि Dampness कितने टाइप्स के होते हैं। नॉर्मली Dampness तीन टाइप के होते हैं। पहला होता है Penetration, दूसरा होता है राइजिंग और तीसरा होता है कंडेंसेशन। तो ये तीन टाइप के Dampness जनरली हमारे घरों में होती है। फर्स्ट Dampness की बात करेंगे Penetration, कि इसके क्या कॉज है। इसके जनरली जो कॉज होते हैं कि वाटर leakage जो होती है, ये थ्रू Walls के थ्रू जो वाटर leakage होती है एक। दूसरा आपका जैसे आपका टेरेस है, टेरेस में जो टाइल ब्रेक हो जाती है उसके थ्रू, कोई आपके पाइप लाइन है, drainage system है, उसमें कुछ cracks आ जाते हैं तो वहाँ उसके थ्रू आपका Penetration हो जाता है। फिर आपका है जितने भी आपकी एक्सटर्नल वॉल होती है उसमें अगर कुछ cracks डेवलप हो गए तो वहाँ भी Penetration उसके थ्रू आपका Penetration होता है। फिर या कोई आपका स्ट्रक्चरल cracks है या जो आपके बिल्डिंग में जो मटेरियल यूज़ किए हैं वो प्रॉपर नहीं किए हुए हैं, ये कहीं पे आपके ब्रिक्स डैमेज है, तो ये तो इसके कॉज हो गए। ये अब इसके क्या वार्निंग साइंस होते हैं कि क्या क्या किस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि ये Penetration के थ्रू Dampness आ रही है। तो इसके होते हैं आपके जैसे डैम पैच बन जाते हैं Walls पे। तो जो आपने देखा होगा जब भी रेनी सीजन होता है तो उस समय क्या होता है, ये पेनेट्रेट करके आपके Walls पे, सीलिंग पे, फ्लोर पे ये चीज़ आपके पैच वर्क दिखाई देते हैं। तो एक तो ये साइन हो गया। दूसरा plaster में पैच वर्क आते हैं। जो आपका पेंट होता है, पेंट में डिटोरेशन होना शुरू हो जाता है और या पेंट का blistering होना लग जाता है। आपका पेंट आपने देखा होगा निकलना शुरू हो जाता है। तो ये इसके साइन हो गए। अब नेक्स्ट है कि इसका क्या सॉल्यूशन है। इसका यही सॉल्यूशन है, जैसे फर्स्ट हमने बताया कि जैसे आपका जो गटर है जहाँ से आपका रूफ का जो रेन वाटर होता है, अगर वो गटर ब्रेकेज हो गया तो वहाँ से पेनेट्रेट करके आपका पानी आएगा। तो एक तो सबसे पहले आपको वो जो भी ब्रेकेज है वो आपको ठीक करना है। आपका drainage system आपको चेक करना है कि जहाँ भी कहीं पे आपका पाइपलाइन या जो रेन वाटर पाइप है वो ब्रेक हो रखा है उसको आपको रिपेयर करना है। फिर आपके जितने भी विंडोज़ होती है, विंडोज़ या डोर्स होती है, वो उसके जो जॉइंट्स होते हैं Walls के साथ में, वो आपको प्रॉपर चेक करना है कि उनके बीच में कहीं वॉल और जो चौखट होती है उसके बीच में कहीं गैप तो नहीं है। अगर वो गैप है तो वो आपको प्रॉपर रिपेयर करना है। तो ये जितने भी जैसे टाइल्स हो गया, टाइल ब्रेक है तो टाइल को आपको रिपेयर करना है, वो चेंज करके न्यू टाइल लगानी है। उसके जॉइंट्स आपको चेक करने है कि वो जॉइंट्स प्रॉपर है या नहीं है। आपके जितने भी एक्सपोज सरफेस है वो सरफेस आपको चेक करने है कि वहाँ कहीं से भी पानी पेनेट्रेट तो नहीं हो रहा है। जितने भी आपके cracks हैं वो cracks आपको रिपेयर करने हैं। तो ये आपके इसके रिपेयरिंग के ये मेथड हो गया। तो ये आ गए आपके Penetration के। जो सबसे इंपॉर्टेंट है आज आई थिंक 95 परसेंट घरों में, अगर मैं शहरी घर की बात करूँ, 95 परसेंट घरों में यही प्रॉब्लम है कि हर जगह आप कमरों में देखोगे तीन तीन फीट तक सारी दीवारें बिल्कुल ख़त्म रहती है। बिल्कुल उसमें आपके पैच वर्क दिखते हैं, plaster निकल रहा है, पेंट निकल रहा है। तो अब हम लोग क्या करते हैं कि यार ये तो वॉल देखने में बहुत सुंदर नहीं लग रही, तो हम लोग क्या करते हैं उस पर टाइल लगा लेते हैं, कुछ लोग वॉलपेपर लगा लेते हैं, कुछ लोग बाहर से आजकल वो भी देख रहा हूँ कि सीलन के लिए वो कर दे रहे हैं, प्लैंक्स पीवीसी पैनलिंग कर दे रहे हैं। बट ये क्या है, राइजिंग डैम्प है, ये क्या है कैपिलरी सिस्टम से ऊपर चढ़ती रहेगी, जो आपको बाहर नहीं दिखाई देगी वो तो सिर्फ आपने एक बाहर से एक उसका सरफेस लगा दिया, बट अंदर से आपने क्या है कि जड़ से उसको ख़त्म, उसका सोर्स ख़त्म नहीं किया। अगर आप सोर्स ख़त्म नहीं करोगे तो ये तो कैपिलरी सिस्टम से ऊपर चढ़ती रहेगी, आप इसको रोक ही नहीं सकते। तो इसके रोकने, आप इस रोकने चाहें तो रोक सकते हैं, वो कैसे रोकना है वो हम अभी बात करेंगे कि उसका आपको जब भी आपका मकान बन रहा है तो उसमें कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी, बहुत छोटी-छोटी बातें हैं, अगर आपने वो ध्यान में रख लिया तो आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते। तो हम सबसे पहले बात करेंगे इसके क्या-क्या कॉज हैं कि क्यों होता है और उस फिर देन उसका क्या समाधान है। अगर हम इसकी कॉज की बात करें तो इसके कॉज हो गए, एक तो आपका जो डीपीसी आपने यूज़ किया अगर वो डिफेक्टिव है, वो प्रॉपर नहीं पड़ा हुआ, उसमें ज्वाइंट है, तो आपका डीपीसी मतलब एक हॉरिजॉन्टल बैरियर होता है जो कि आपको Dampness को, जो आपका सीलन है, सीलन को आपका ग्राउंड मॉइस्चर से दीवार पे चढ़ने से रोकता है, तो वो हो गया डीपीसी। तो वो अगर डीपीसी कहीं से ब्रेक है, उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, प्रॉपर waterproof नहीं है, तो आपका Dampness आने के चांसेस है। एक दूसरा डीपीसी का लेवल और प्लिंथ का लेवल, या हम बात करें फ्लोर का लेवल, वो बिल्कुल एक लेवल होना चाहिए। ऐसे नहीं कि डीपीसी का लेवल आपका छः इंच नीचे, नौ इंच नीचे है और फ्लोर का लेवल ऊपर है। अगर ये भी प्रॉब्लम है तो आपका Dampness आने के चांसेस है। फिर नेक्स्ट हम बात करें कि बीम, जो प्लिंथ बीम डालते हैं, जनरली मैंने देखा कुछ लोग क्या डालते हैं, प्लिंथ बीम ग्राउंड लेवल पे डालते हैं बिल्कुल, और पूरे उसमें बीम डाल देते हैं, बोलते हैं यार बहुत पक्का मकान बन गया मेरा। नहीं, जो प्लिंथ बीम है, प्लिंथ का मतलब होता है कि आपका फ्लोर लेवल पे, जो आपका फ्लोर लेवल होता है वही प्लिंथ बीम का लेवल होना चाहिए। तो अगर प्लिंथ बीम का लेवल आपने सही डिसाइड नहीं किया तो एक सबसे बड़ा मेजर रीजन इसका ये भी है। नेक्स्ट आता है कि जो भी प्लिंथ बीम आपने डाला वो प्रॉपर वाटर टाइट है या नहीं है। प्लिंथ बीम हमेशा आप अच्छा जो waterproof सीमेंट है वो यूज़ करिए, वाटर प्रूफिंग जो कंपाउंड, कंपाउंड है उसमें वो यूज़ करिए, और उसमें कहीं भी आपका गैप नहीं होना चाहिए, जैसे हनी कॉमिंग नहीं होना चाहिए, कहीं से आपका ऐसा नहीं कि पोरोसिटी पोर्स रह गई, अगर कहीं भी इस टाइप के हनी कॉमिंग है, पोर्स है, तो वो रीजन होते हैं आपके Dampness आने के। तो ये तो रह गए इसके Causes कि ये कॉज है। अब इससे कैसे छुटकारा पाना है कि क्या-क्या हमें उपाय करने हैं कि जिससे कि हमारे घर में सीलन ना आए। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम है कि जो आपका वाटर लेवल, जो आपका फ्लोर का लेवल होना चाहिए वो आउटर लेवल से हमेशा ऊपर होना चाहिए। ऐसे नहीं हो कि आउटर लेवल और आपका फ्लोर लेवल एक ही लेवल पे है या डाउन है, तो वो भी एक बहुत बड़ा मेजर रीजन है आपका Dampness आने के। अब हम बात करते हैं इसके क्या-क्या उपाय है। उपाय की बात करें तो सबसे पहले हमारा, जैसे मैंने बताया कि प्लिंथ बीम आपका प्रॉपर आरसीसी उसमें एक डेढ़ तीन या एक एक दो की आरसीसी यूज़ होना चाहिए, वो प्रॉपर वाटर टाइट होना चाहिए, उसमें कहीं पे पोर्स नहीं होना चाहिए और आपका पूरे प्लिंथ बीम में waterproof कंपाउंड से उसको सील होना चाहिए। फिर आपका प्लिंथ बीम के ऊपर आप पॉलिथीन की सीट या मेम्ब्रेन यूज़ कर सकते हैं, कोई भी बिटुमिन बेस मेम्ब्रेन आप यूज़ कर सकते हैं उसको बैरियर बनाने के लिए। फिर नेक्स्ट आता है कि आपका डीपीसी जो डैम प्रूफ कोर्स होता है, हॉरिजॉन्टल जो बैरियर की मैं बात कर रहा था, वो डीपीसी आपका प्रॉपर डला होना चाहिए और डीपीसी का लेवल आपका फ्लोर लेवल पे ही होना चाहिए। नेक्स्ट है कि आपका आउटर के लेवल से आपका फ्लोर का लेवल हमेशा ऊपर होना चाहिए, एटलीस्ट दो से ढाई फीट आपका ऊपर होना चाहिए, कि जिससे कि आपका ग्राउंड मॉइस्चर इसमें ट्रेवल ना करे। फिर नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कि जो फ्लोरिंग आप करते हैं तो हमेशा फ्लोरिंग से नीचे हम क्या करते हैं कि जैसे मिट्टी भर दिया, मलबा भर दिया, और फिर हम क्या करते हैं उसमें ईंट के टुकड़े यूज़ कर लेते हैं। ईंट के टुकड़े भी उसमें क्या होता है कि गैप्स होते हैं, पोरस होते हैं, हनी कॉमिंग होती है। ईंट कभी भी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सॉलिड नहीं होती है। अगर आप ईंट को पानी में डालो तो पानी एब्जॉर्ब करती है वो, तो इसलिए ईंट के टुकड़े भी कभी भी फ्लोरिंग के नीचे यूज़ नहीं करने चाहिए, वो भी पानी को एब्जॉर्ब करके ऊपर आपको वॉल पे ट्रांसफ़र करेंगे, तो जिससे कि आपका अगेन सीलन आएगा। तो अब उसके लिए जो फ्लोर के नीचे आपको किस क्या क्या सावधानी बरतनी है वो मैं बात कर लेता हूँ कि सबसे पहले आपने क्या किया, मिट्टी को फिलिंग करी, वो प्योर मिट्टी होना चाहिए या रिवर बेड होना चाहिए जिसको हम नदी की बजरी बोलते हैं। मलबा आपको यूज़ नहीं करना है। पहला प्योर मिट्टी यूज़ कर दी तो फिर उसको अच्छी तरीके से उसकी कुटाई होनी चाहिए, जैसे दुर्मुट से बोलते हैं उसको, हम रैमिंग बोलते हैं, उसकी रैमिंग होनी चाहिए, मतलब अच्छे तरीके से दुर्मुट से आपने उसकी कुटाई करनी है, टर्माइट ट्रीटमेंट जरूर करना है। फिर आपको इसके ऊपर एटलीस्ट चार इंच आपको ईंट की रोड़ी की जगह, ईंट की रोड़ी बिल्कुल यूज़ नहीं करनी, उसकी जगह आपको पत्थर के रोड़े यूज़ करने। पत्थर कौन सा पत्थर? जो रोड बनाने में काम आता है, मोटा वाला। तो उसके साथ जो मोटा वाला पत्थर है एटलीस्ट चालीस एम एम का होता है, उसके साथ आप बीस एम एम जो आप छत में रोड़ी डालते हैं वो मिक्स करके एटलीस्ट चार इंच मोटा आपने पूरा अपने कमरों के अंदर वो बिछाना है। फिर उसकी भी आपको प्रॉपर अच्छी तरीके से कुटाई करनी है। अब इसके ऊपर आपने अगेन एक इंच सैंड की फिलिंग करनी है। सैंड मतलब रेत की फिलिंग करनी है। रेत से क्या होता है, जो भी आपके उसके पूरा मतलब उनके बीच में गैप होगा वो आपके फिल हो जाएंगे। अब ये कर दिया, फिर इसकी आपने कुटाई करके अगेन फिर इसके ऊपर आपने चार इंच आपने कॉन्क्रीटिंग करनी है। वो कॉन्क्रीटिंग आपने कर दिया, फिर इसके ऊपर आपका वो रेडी हो गया कि आपका फ्लोर लगाने के लिए ये रेडी हो गया। बट ये सारा जो प्रोसेस है आपका, ये कभी भी ये ज़रूर ध्यान रखें। बहुत सारे लोग बोलते हैं मैंने डीपीसी भी डाली, प्लिंथ बीम भी डाला, उसमें बिटुमन की सीट भी डाल दी, पर फिर भी मेरे यहाँ सीलन आ रही। इसमें सिर्फ यहाँ चूक कर लेते हैं कि हमने सब कुछ कर लेते हैं, पर जो हमारा लेवल होता है, मैंने जैसे बताया था कि डीपीसी का लेवल और फ्लोर का लेवल, अगर वो कहीं आपने ऊपर नीचे कर दिया तो हंड्रेड परसेंट कुछ भी कर लो, ये सारी प्रिकॉशंस भी कर लो, तभी भी सीलन आएगी। तो ये जरूर ध्यान रखें कि ये सारे जो भी उपाय है, ये उपाय करते समय उसका लेवल जरूर ध्यान रखें, लेवल फ्लोर का लेवल और डीपीसी का लेवल, it means plinth का लेवल कभी भी ऊपर नीचे नहीं हो, ये सेम लेवल पे होने चाहिए, तभी आप इस परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं। ये तो हमने बात करी कि नए घर में सीलन को रोकने के क्या उपाय करने चाहिए। कुछ लोगों का प्रॉब्लम रहता है कि अब तो मेरा घर बन गया बट उसमें बहुत सारी सीलन आ रही है, अब मैं उसको कैसे ठीक करूं। तो उसको भी ठीक कर सकते हैं, भले वो थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है, ऑब्वियसली उसमें खर्चा भी आपका ज़्यादा आएगा। तो अगर आप उसके बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसके बारे में भी बताएंगे कि क्या उसका सही और सटीक तरीका हो सकता है। Thank you so much.